Welcome back students. Students, आप देख रहे हैं iicepatranga का यूट्यूब चैनल। मैं हूं जमाल अहमद। क्लास सेवन्थ की इंग्लिश आजकल हम पढ़ रहे हैं। लेसन नंबर टू लेकर आज मैं हाजिर हूं। टाइटल है the Holy Ganga. होली का मतलब होता है पवित्र, पाको साफ, यानी पवित्र गंगा। ये हमारे लेसन का नाम है। यहाँ से हम शुरू करते हैं। The Ganga is our national river. The the क्यों लगाया गया भाई? ये गंगा चूंकि नाउन है, नाउन से पहले द लगाया जाता है, इसलिए लगाया गया है। द गंगा इज, गंगा है, आवर हमारी, नेशनल राष्ट्रीय, रिवर नदी। गंगा हमारी राष्ट्रीय नदी है। It is one of the world heritages. It is ये है, one of the world heritages of one, it is one ये एक है, ऑफ the world संसार की, हेरिटेजेस विरासत में से। ये संसार के विरासत में से एक है, संसार की विरासतों में से एक है। यानी संसार भर में बहुत सारी विरासत चीज़ें विरासत मानी गई हैं, उनमें से गंगा रिवर भी एक है। ठीक है, फिर आगे the Ganga is the life line. The Ganga is the life line of India and one of the most important rivers of our country. Ganga is, Ganga है, द लाइफ लाइन जीवन रेखा, यानी इसी के ऊपर जिंदगी टिकी हुई है, ऑफ इंडिया भारत की, एंड और वन ऑफ द मोस्ट और एक महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, रिवर्स नदियों में से, ऑफ आवर कंट्री हमारे देश की। गंगा क्या है? भारत की जीवन रेखा है और हमारे देश की जो महत्वपूर्ण नदियां हैं उनमें से एक है। इट, यहां से देखते हैं, थोड़ा दब रहा है, हाँ सर। इट इज कंसीडर्ड, इसे समझा जाता है, इसे माना जाता है, सेक्रेड पवित्र, एंड वर्शिप्ड और इसकी पूजा की जाती है, एज गॉडेस गंगा, गंगा देवी के रूप में, देवी गंगा के रूप में। यानी इसे, यानी गंगा नदी को देवी गंगा के रूप में माना जाता है और इसकी पूजा की जाती है, इसे पवित्र समझा जाता है, इसे पवित्र माना जाता है। ठीक है। द गंगा बिगिंस, गंगा शुरू करती है, इट्स अपनी, जर्नी यात्रा को, फ्रॉम से, गोमुख, गोमुख से। The Ganga begins its journey from Gomukh. Ganga अपनी यात्रा गोमुख से शुरू करती है, यानी गंगा जहां से निकलती है उस जगह का नाम है गोमुख।
Gomukh is a cave, Gomukh एक केव है, केव मतलब गुफा, गोमुख एक गुफा है। मेड ऑफ का बना, किस चीज़ का बना? Made of ice, made of ice, बर्फ का बना। इन द हिमालयाज, हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में, हिमालय में जो है बर्फ की बनी एक गुफा है जिसे गोमुख कहते हैं। गंगा नदी वहीं से निकलती है। ठीक है, तो Gomukh is a cave, Gomukh एक गुफा है, मेड ऑफ आइस, बर्फ की बनी हुई, इन द हिमालयाज, हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में, यानी हिमालय से। ठीक है, द आइस, बर्फ, मेल्ट्स, पिघलती है, द आइस मेल्ट्स, बर्फ पिघलती है, एंड द वाटर फ्लोज, और पानी बहता है, फ्लो मतलब बहना, और पानी बहता है, आउट, बाहर की तरफ, एज अ टाइनी स्ट्रीम, छोटी छोटी धारा के रूप में, एक छोटी धारा के रूप में जो है पानी बहता है। बर्फ पिघलने लगती है। देखिए गोमुख गुफा जो होती है वहाँ पे बर्फ जमी होती है और वो बर्फ वहाँ पर पिघलती है तो फिर क्या होता है, छोटी सी धारा के रूप में वहाँ से पानी बहने लगता है। एज द गंगा फ्लोज, जैसे जैसे गंगा बहती है, डाउन, नीचे की तरफ, यानी पहाड़ से नीचे की तरफ आता है ना पानी, तो जैसे जैसे पानी जो है, अ, गंगा नीचे की तरफ बहती है, क्या होता है, द माउंटेन्स, पहाड़ों पर, यानी गंगा जैसे जैसे ऊपर से नीचे की तरफ, नीचे के पहाड़ों की तरफ बहती है तो क्या होता है, more and more little streams join her, और ज़्यादा छोटी छोटी धाराएँ उसको ज्वाइन कर लेती हैं, उससे मिल जाती हैं। यानी उधर थोड़ा बर्फ़ थी वो इधर से आके थोड़ा मिली, उधर बर्फ़ थी वो मिली, तो इस तरह से धीरे धीरे जो है क्या होता है कि छोटी छोटी धाराएँ जो है, ये स्ट्रीम मतलब धारा, ज्वाइन कर लेती हैं उसको, उससे मिल जाती हैं। दस, इस प्रकार द गंगा बिकम्स, गंगा हो जाती है, बिगर, बड़ी, एंड बिगर, और बड़ी। इस तरह से गंगा बड़ी और बड़ी होती जाती है और बड़ी हो जाती है। इट फ्लोज, ये बहती है, डाउन द माउंटेन्स, पहाड़ों से नीचे की तरफ, वेरी फास्ट, बहुत तेज। It flows down the mountains very fast, ये पहाड़ों से नीचे की तरफ बहुत तेज बहती है, बहुत तेज चलती है। इट बिकम्स वाइडर, ये चौड़ी हो जाती है। बिकम, बिकम मतलब होना, बिकम्स हो जाती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, ये हो जाती है वाइडर, चौड़ी, wide, wider, widest, wider comparative degree है, वाइड मतलब चौड़ा, वाइडर और चौड़ी, एंड वाइडर और चौड़ी, It becomes wider and wider, ये चौड़ी और चौड़ी होती जाती है। As it reaches, it reaches, जब ये पहुंचती है द प्लेन्स, मैदानी भागों में। जब ये मैदानी भागों में पहुंचती है तो और ज़्यादा चौड़ी हो जाती है। ठीक है, आगे देखते हैं। It reaches, reach मतलब पहुंचना, रीचेस मतलब पहुंचती है, ये पहुंचती है, इट का यूज़ किया गया है गंगा के लिए। It reaches, ये पहुंचती है द प्लेन्स, मैदानी भागों में, एट हरिद्वार, हरिद्वार में। ये पहाड़ से होकर जब मैदान में पहुंचती है तो कहाँ पहुंचती है? हरिद्वार पहुंचती है, है ना। इन द प्लेन्स, मैदान में, मैदानी इलाकों में, it flows, ये बहती है, थ्रू से होकर, मेनी बहुत से, villages, villages and towns of India. In the plains it flows through many villages and towns of India. मैदानी इलाके में ये भारत के बहुत से गांवों और कस्बों से होकर गुजरती है। ठीक है, उधर से होकर बहती है। ये भारत के जब मैदानी इलाकों में आती है तो बहुत से गांव और कस्बों से होकर बहती है। ऑन बोथ द साइड्स, दोनों किनारों पर, ऑफ द रिवर, नदी के, गंगा, गंगा नदी के दोनों किनारों पर, देयर आर हैं, देयर का मतलब कोई नहीं, यहाँ पर देयर एक सेंटेंस को कंस्ट्रक्ट करने के लिए यूज़ किया गया है। देयर का मतलब वैसे वहाँ भी होता है, लेकिन यहाँ वहाँ का सेंस नहीं है। देयर आर ग्रीन फील्ड्स, हरे हरे खेत हैं। कहाँ पर? ऑन बोथ द साइड्स, दोनों किनारों पर, यानी गंगा नदी के इस तरफ और उस तरफ, दोनों किनारों पर क्या हैं? हरे भरे खेत हैं। On the both sides of the river Ganga, Ganga नदी के दोनों ओर देयर आर ग्रीन फील्ड्स, हरे भरे खेत हैं। Many other rivers join the Ganga in the plains, अन्य कई नदियां, मेनी मतलब कई, अदर मतलब अन्य, रिवर्स मतलब नदियां, ज्वाइन मतलब जुड़ जाती हैं, द गंगा, गंगा से, इन द प्लेन्स, मैदानी भागों में। गंगा नदी से मैदानी भागों में और कई नदियां आकर जुड़ जाती हैं। The Yamuna and the invisible, Yamuna नदी और अदृश्य सरस्वती, और अदृश्य सरस्वती मीट मिलती है द गंगा, गंगा से, एट प्रयागराज, प्रयागराज में।
क्या पता चला कि यमुना और अदृश्य सरस्वती गंगा से प्रयागराज में आकर मिलती है। दिस मीटिंग प्लेस, यह मिलन का स्थान, मीटिंग मतलब मिलने का, प्लेस मतलब स्थान, ये मिलने का स्थान, ये जो मिलन होता है ऑफ द थ्री रिवर्स, तीनों नदियों का, यानी गंगा, जमुना और सरस्वती, ये तीनों नदियों का जो मिलन होता है इज कॉल्ड, कहा जाता है त्रिवेणी संगम। इसे त्रिवेणी संगम कहते हैं। इन तीनों नदियों का जब मिलन होता है जहाँ पर, उसे त्रिवेणी संगम कहा जाता है। ठीक है। It is a holy place, it is a holy place. Holy, holy का मतलब पवित्र, मैंने बताया, प्लेस मतलब स्थान। ये एक पवित्र स्थान है। कॉल्ड कहा जाता है इसे तीर्थराज प्रयाग। ये एक पवित्र स्थान है जिसे तीर्थराज प्रयाग कहा जाता है। ठीक है। फिर आगे है Kumbh Mela at Prayag has gained. Prayag में, इलाहाबाद में जो मेला लगता है, हैज़ गेंड प्राप्त कर लिया है उसने, उसे मिल चुका है इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय फेम, फेम मतलब प्रसिद्धि, ख्याति, as the world's largest religious gathering, संसार की सबसे बड़ी धार्मिक गैदरिंग, गैदरिंग मतलब जहाँ लोग इकट्ठा होते हैं। संसार में सबसे ज़्यादा अगर धार्मिक रूप से कहीं कोई इकट्ठा होता है तो कहाँ होता है? कुंभ मेला में होते हैं लोग। गैदरिंग ऑफ पीपल, लोगों की भीड़, लोगों के इकट्ठा होना। फिर से देखिए, Kumbh Mela at Prayagraj had gained, has gained international fame. Prayagraj का जो कुंभ मेला है, प्रयाग का, इलाहाबाद का, उसने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कर ली है, यानी वो विश्व भर में प्रसिद्ध हो गया है एज के रूप में the world's largest religious gathering of people. जो धार्मिक लोग हैं, यानी धार्मिक गैदरिंग जो होती है लोगों की, जो किसी धर्म के काम के लिए लोग इकट्ठा होते हैं, उनमें ये सबसे बड़ी गैदरिंग है। सबसे ज़्यादा भीड़ यहीं पर होती है। पूरे संसार में धर्म के काम के लिए इतनी बड़ी तादाद में लोग इकट्ठा नहीं होते जितना कुंभ मेला में होते हैं। ठीक है। मेनी हिंदूज, बहुत सारे हिंदू लोग बिलीव, यकीन करते हैं, विश्वास रखते हैं, दैट कि टेकिंग अ होली डिप, कि एक पवित्र डुबकी ले लेना, एक पवित्र डुबकी लगा लेना इन द गंगा, गंगा में कैन कर सकती है प्योरीफाई, शुद्ध, पाक, अ पर्सन्स, एक व्यक्ति की सोल, आत्मा को, ऑफ ऑल पास्ट सिंस, पिछले किए गए गुनाहों। पास्ट सिंस मतलब पूर्व में किए गए पाप। फिर से देखिए, Many Hindus believe that, बहुत सारे हिंदू ये मानते हैं कि taking a holy dip in the Ganga, Ganga में एक डुबकी लगा लेने से, एक पवित्र डुबकी लगाने से क्या हो सकता है, प्योरीफाई हो सकता है। वो व्यक्ति जो है क्या होता है, उसके पाप धुल जाते हैं। ऑफ ऑल पार्ट्स, उसके आत्मा के सारे पाप धुल जाते हैं जो उसने पूर्व में किए थे, यानी पुराने किए गए पा-, सारे पाप डुबकी लगा लेने से धुल जाते हैं। ऐसा बहुत सारे हिंदूज का मानना है। आगे देखते हैं, after passing through many big cities, बहुत से बड़े शहरों से पास होने के बाद, गुजरने के बाद, देखिए आफ्टर मतलब बाद, पास मतलब गुजरना, पासिंग, आफ्टर पासिंग गुजरने के बाद, थ्रू से होकर, मेनी बहुत से, बिग सिटीज़ बड़े शहरों, बहुत से बड़े शहरों से गुजरने के बाद, वहाँ से नि-, चलने के बाद क्या होता है, द गंगा फ्लोज, गंगा बहती है, टुवर्ड्स द सी, नदी की तरफ, टुवर्ड्स मतलब की तरफ, की ओर, गंगा नदी की ओर बहती है, अ, समंदर की ओर बहती है। बहुत से बड़े शहरों से गुजरने के बाद वहाँ से होते हुए गंगा नदी समुद्र की तरफ बहती है। एज it reaches, जब ये पहुँचती है क्लोजर, करीब, क्लोज कहते हैं करीब को, क्लोजर करीब, टू the सी समुद्र के, जब ये समंदर के करीब पहुँचती है, इट्स स्पीड, इसकी जो गति होती है, बिकम्स हो जाती है, स्लोअर और कम, एंड स्लोअर और कम। जब ये समंदर के करीब पहुँचती है तो इसकी गति धीमी और धीमी हो जाती है। एंड फाइनली और अंत में, it merges, मर्ज कहते हैं मिल जाने को, अंत में ये मिल जाती है इनटू द सी, समुद्र में, और अंत में ये समुद्र में मिल जाती है। जब ये समुद्र के करीब पहुँचती है समुद्र के, तो और धीरी और धीमी हो जाती है इसकी गति, और अंत में जाकर ये समुद्र में मिल जाती है। इनटू क्या है, प्रीपोजिशन है। द गंगाज लॉन्ग जर्नी, गंगा की जो लंबी यात्रा है, फ्रॉम हाई अप, ऊंचाई से लेकर, इन द माउंटेन्स, पहाड़ों से, पहाड़ों की ऊंचाई से लेकर जो इसकी लंबी यात्रा है, एंड्स खत्म हो जाती है, एट the पर, बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी पर, बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में इसकी जो लंबी यात्रा पहाड़ों से होकर चलती है ऊंचाई से, वो बंगाल की खाड़ी में आकर खत्म हो जाती है। द गंगाज लॉन्ग जर्नी, गंगा की लंबी यात्रा, from high up in the mountains, पहाड़ों की ऊंचाई से लेकर, एंड्स खत्म हो जाती है, at the Bay of Bengal, Bengal की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में जाकर ये खत्म हो जाती है। This place, ये स्थान वेयर जहाँ, जब वेयर शुरू में आए सेंटेंस के तो उसका मतलब होता है कहाँ, और जब सेंटेंस के बीच में आए तो उसका मतलब होता है जहाँ। दिस प्लेस ये स्थान जहाँ गंगा ज्वाइंस, गंगा ज्वाइन करती है, गंगा मिलती है द सी समुद्र से, इस कॉल्ड कहा जाता है द गंगा सागर। ये स्थान जहाँ पर गंगा समुद्र में जाकर मिलती है उसे गंगा सागर कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए एक ये क्वेश्चन दिया हुआ है, Ganga purity is our responsibility. Ganga की शुद्धता हमारी जिम्मेदारी है, यानी गंगा को पाक और साफ रखना ये किसकी जिम्मेदारी है? हमारी जिम्मेदारी है। ठीक है, ये मीनिंग्स वगैरह हैं, इनको आप याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन आंसर्स ये सारे दिए हुए हैं, वो क्वेश्चन आंसर्स मैंने यहाँ टाइप कर दिए हैं। पहला क्वेश्चन है, which is the national river of India? Bharat की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? बहुत आसान, the Ganga is the national river of India. अगला क्वेश्चन है, where does the Ganga begin its journey from? Ganga अपनी यात्रा कहाँ से शुरू करती है? Ganga begins her journey from a cave called Gomukh. Ganga अपनी यात्रा गोमुख से शुरू करती है, जो कि एक गुफा है, एक गुफा है जिसका नाम गोमुख है, वहाँ शुरू करती है। Where do the Yamuna and Saraswati join it? Yamuna और सरस्वती इसको कहाँ ज्वाइन करते हैं, इससे कहाँ मिलते हैं? The Yamuna and Saraswati join it at Allahabad. गंग, Yamuna और सरस्वती इसको इलाहाबाद में इससे मिलते हैं, इस नदी से जाकर मिलते हैं। ठीक है, फिर है where does the Ganga end its long journey? अपनी लंबी यात्रा गंगा कहाँ खत्म करती है, कहाँ समाप्त होती है? The Ganga ends its long journey at Bay of Bengal. Ganga की जो लंबी यात्रा है वो बंगाल की खाड़ी में ख़त्म होती है। गंगा अपनी यात्रा को बंगाल की खाड़ी में ख़त्म करती है। Why is cleanliness of the Ganga our responsibility? Ganga की साफ सुथराई, इसको साफ रखना हमारी जिम्मेदारी क्यों है? The Ganga is our national river. Ganga हमारी नदी है, राष्ट्रीय नदी है। It is one of the world heritages. ये क्या है? संसार के एक विरासतों में से एक है। Lots of Indian people depend on it. बहुत सारे भारत के लोग इसी के ऊपर डिपेंड हैं, इसी के ऊपर निर्भर हैं, इसी से इनका काम चलता है। खेती बाड़ी नदी के सहारे होती, मछली मारना, ये सब तमाम तमाम काम होते हैं। ठीक है, it is the life line of India. ये भारत की जीवन रेखा है। So it is our responsibility, इसलिए हमारी जिम्मेदारी है। We should keep the Ganga clean, कि हमें गंगा को साफ रखना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, एक बार फिर लौटते हैं हम अपने उसकी तरफ। यहाँ पर ये सब क्वेश्चन आंसर हो गए, और ये जो कुछ राइट ऑप्शन है इनको आपको सेलेक्ट करना है, आप खुद करिए इसको। ठीक है, मैं सारा बता दूंगा तो आपको जो है कुछ दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, थोड़ा मेहनत करिए, थोड़ा सा अपने दिमाग पर जोर डालिए, आसान है। Gomukh is the place where, Gomukh वह स्थान है जहाँ द गंगा बेगिंस, गंगा शुरू होती है, अपनी यात्रा को शुरू करती है। द रिवर एंड्स, नदी खत्म होती है। द माउंटेन्स मीट, जहाँ पहाड़ मिलते हैं, ठीक है, वेयर द माउंटेन्स मीट, जहाँ पहाड़ मिलते हैं। ये तीन ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको सही वाला ऑप्शन इसमें से सेलेक्ट करना है। फिर अगला है द गंगा एंड साइड, गंगा समाप्त होती है कहाँ पर? प्रयाग में, हरिद्वार में, द बे ऑफ बंगाल में। गंगा कहाँ समाप्त होती है उस पर टिक लगाना है आपको। Triveni Sangam is the meeting place of the, Triveni Sangam मिलन का स्थान है थ्री माउंटेन्स तीन पहाड़ों के, थ्री सिटीज तीन शहरों के, थ्री रिवर्स तीन नदियों के। कौन सा सही है इसमें आपको टिक लगाना है। फिर है the place where the Ganga joins the sea is, वो स्थान जहाँ पर गंगा समुद्र को जो है ज्वाइन करती है, समुद्र से जाकर मिलती है। द यमुना सागर वो यमुना सागर है, द गंगा सागर वो गंगा सागर है, द सरस्वती सागर वो सरस्वती सागर, कौन सा है वो आपको टिक लगाना है, ठीक है। फिर है फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें से आपको खाली जगहों में यहाँ से ढूंढ कर आपको भर-, भरना है, कौन सा सही है वही सुटेबल चीज़ आपको इसमें भरनी है, ठीक है। बहुत इजी है, ये भी आप कर सकते हैं। अगर हो सके तो कमेंट्स में आप इन ये जो फिल करना है और ये नीचे सही करना है, शब्दों को सही तरतीब से लिखना है, ये करके हमको जो है कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, तो मैं उसको जो है जिसका सही होगा उसको मैं जो है, अ, रिस्पांस करूँगा, ठीक है। इसकी ये तो बहुत इजी है, आप आसानी से कर लेंगे। ये आप करके दिखाइएगा, ये वाला कि इसमें क्या भरा जाएगा, इसमें क्या भरा जाएगा, और ये नीचे वाला, ये, ये पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री, ये तीन डिग्री है, स्लो, स्लोअर, स्लोएस्ट, ऐसे ही वाइड, वाइडर, वाइडेस्ट, ये तीन बच्चे हैं, इनको करके दिखाइएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आगे फिर और है कि पांच सेंटेंस आपको लिखने, पाँच छः सेंटेंस लिखने हैं कि हमें जो है गंगा को साफ क्यों रखना चाहिए। तो वही सब बातें जो अभी आप पढ़ते सीखते आए हैं कि हमें गंगा नदी को साफ क्यों रखना चाहिए भाई, इसलिए रखना चाहिए क्योंकि the Ganga is our national river, Ganga हमारी राष्ट्रीय नदी है, the Ganga is our national river. भाई पहली बात तो ये हमारी राष्ट्रीय नदी है। दूसरी बात, दूसरे नंबर पे it is one of the world heritages, ये संसार की विरासतों में से एक है। तीसरी बात, Ganga is the life line of India, Ganga Bharat की लाइफ लाइन है, जीवन रेखा है। तीसरी बात हो गई। चौथी बात हम कह सकते हैं कि, अ, many families depend on it, बहुत सारी फैमिलीज, बहुत सारे परिवार इससे जो है डिपेंड हैं, मतलब इसी के ऊपर निर्भर हैं। और हम कह सकते हैं कि the Ganga is considered a sacred river, एक पवित्र नदी के रूप में मानी जाती है। एंड इट इज़ वर्शिप्ड, और इसकी पूजा की जाती है। या आप यूँ कह सकते हो कि it is considered sacred and worshipped as goddess Ganga. ठीक है, और लास्ट में आप कह सकते हो कि Ganga, many tourist come to see the Ganga, so we should clean it या we should keep it clean. ठीक है, तो इस तरह से आप ये सेंटेंसेस यहाँ लिख सकते हो। यहाँ कुछ और चीज़ें दी हैं, read the following sentences carefully. निम्न सेंटेंसेस को सावधानीपूर्वक आप जो है पढ़िए। I have a book, मेरे पास एक किताब है। The table has four legs, table में चार पैर होते हैं, चार लेग होते हैं। The tiger has black stripes, tiger के जो है काली धारियाँ होती हैं। बटरफ्लाइज हैव कलर्ड विंग्स, जो तितलियाँ होती हैं उनके पंख रंगीन होते हैं, रंग बिरंगे होते हैं। तो उसी तरह से आपको यहाँ पर भी हैज़ या हैव भरना है। ठीक है, ये भी कर लीजिएगा आप। और बहुत सारी चीज़ें यहाँ जानने वाली हैं, पढ़ लीजिएगा, इसमें कुछ खास नहीं बताना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो उम्मीद है आज की क्लास भी आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching.